Hello students, welcome to in my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली worksheet number 1 class 7th की करेंगे, जो कि डेट है eight nine two thousand twenty, eight September two thousand twenty की। बेटा अभी तक आप लोगों की सिक्स टू एट्थ की सभी बच्चों की वर्कशीट सेम थी, बट अब से आपको दो वर्कशीट करनी होगी। एक तो सिक्स टू एट जो दी गई है वो वर्कशीट करनी होगी, और एक आपको अपनी क्लास की, जैसे कि ये वर्कशीट सेवन्थ क्लास की है तो सेवन्थ क्लास के बच्चे आज इस वर्कशीट को करेंगे। तो आपसे आपको दो वर्कशीट रोज़ दी जाएगी और आपको दोनों वर्कशीट कंप्लीट करनी है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट जो कि मैथ्स की है बेटा। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। और अगर आपने मेरी दूसरी वर्कशीट अभी तक नहीं की है, जो वर्कशीट दी गई थी वो नहीं की है आज की, तो आप मेरा वीडियो देख सकते हैं और अपनी वर्कशीट को कंप्लीट कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज की worksheet data. Today our mother told me and my sister to clean our room. I saw my younger sister things were unkept in a box. So I called my sister and asked her, come and look what all the things you have in your box. Let us count them and make a note of them. तो क्या कह रहे हैं कि आज मम्मी ने क्या बोला, अपना रूम क्लीन करने के लिए बोला, बट जो यंगर सिस्टर थी उन्होंने क्या किया, बॉक्स के अंदर एकदम अन तरीके से, एकदम जिसको हम कहते हैं कि अच्छे से नहीं रखा है जो भी सामान था। तो उसने अपनी सिस्टर को बुलाया और बोला कि हम इन जो भी बॉक्स के अंदर चीज़ें हैं उन्हें काउंट करते हैं और टेबल बनाने की कोशिश करते हैं। तो देखो क्या लिखा है, Data is a collection of facts such as number, words, measurement, observation और just a description of things. तो यहाँ पे देखो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डाटा क्या होता है बेटा। डाटा क्या है, एक फैक्ट है, नंबर्स, वर्ड्स, हम किसी भी चीज़ का नंबर, वर्ड्स, मेजरमेंट, ऑब्जर्वेशन और डिस्क्रिप्शन ऑफ थिंग्स की उस बॉक्स में क्या क्या चीज़ें हैं, तो उसको हम मिलाकर क्या कहते हैं, data. Oh wow, this is a data. तो यहाँ पे ये जो कलेक्ट करेंगे उसे हम क्या कहेंगे, डाटा। तो आपके नीचे एक टेबल दिया गया है बेटा यहाँ पे, जिसको हमें सोल्व करना है। देखिए क्या दिया गया है, serial number, things and count. जैसे कि बॉल, बॉल कितने नंबर है, 5। बैडमिंटन रैकेट कितना है, 4। टॉयज कितने हैं, 2। प्लेटन कितना है, 4। और कैप्स कितनी है, 3। ठीक है, तो इसी से रिलेटेड बेटा आज के क्वेश्चन आंसर है जिन्हें हम सोल्व करते हैं। Write the data in the table ascending order. हमें क्या करना है, जो भी टेबल दिया गया है इसको असेंडिंग ऑर्डर में हमें क्या करना है, अरेंज करना है। तो असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, जिसके अंदर बेटा जो सबसे कम हो वो सबसे पहले आता है और जो सबसे बड़ा नंबर हो, बिग नंबर हो काउंटिंग में, वो क्या होता है, लास्ट में आता है। तो आइए हम इसे रीअरेंज करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए बेटा, तो हम यहीं पे वो लिख देंगे कि सबसे पहले सीरियल नंबर आ जाएगा, फिर थिंग्स आ जाएंगी। आप ऐसे ही सुंदर सा टेबल बना लीजिएगा बेटा, ठीक है। मैं सिर्फ समझा देती हूँ आपको, आप सुंदर सा टेबल बना लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम सबसे जो स्मॉल नंबर है, देखिए यहाँ पे क्या है, 2। तो हम सबसे पहले यही काउंट करेंगे। तो सबसे पहले क्या आएगा, टॉयज। सबसे पहले क्या आएगा, टॉयज। बेटा अगर आपको स्पेलिंग प्रॉब्लम हो तो यहाँ से देख लीजिएगा, अगर समझ ना आ रहा तो नंबर वन पे क्या आएगा? टॉयज काउंट में कितने हैं? टू। उसके बाद सेकंड नंबर पे क्या आएगा? देखो कैप्स, सेकंड नंबर पे क्या आएगा? कैप्स। कितनी है कैप्स नंबर में? थ्री। उसके बाद थर्ड नंबर पे यहाँ पे देखो बैडमिंटन रैकेट और प्लेंटर कितना है? फोर है दोनों ही, तो हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो पहले हम लिख देते हैं बैडमिंटन रैकेट, ठीक है। सबसे पहले हम अपनी मर्जी से कुछ भी लिख सकते हैं बेटा यहाँ पे ना, क्योंकि दोनों नंबर में क्या है? सेम है। तो बैडमिंटन कितना है? फोर, आप रैकेट भी लिख दीजिएगा, ठीक है। और नंबर फोर पे हम क्या लिखेंगे बेटा? प्लांटर। प्लांटर भी नंबर में कितना है? फोर है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे फोर। इसके बाद आगे नेक्स्ट क्या आएगा बेटा? बॉल्स, क्योंकि नंबर में कितनी है बॉल? फाइव है, तो हम उसको सबसे लास्ट में लिखेंगे। क्यों? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं? असेंडिंग ऑर्डर में कर रहे हैं। जब असेंडिंग ऑर्डर में करते हैं तो छोटे से शुरू होता है और बड़े तक जाता है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये है आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। अगर आपको बेटा यहाँ थोड़ा स्पेलिंग में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप यहाँ से लिख लीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए हो गया होगा आपका। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए क्या दिया गया है, write the name of thing which count lost most, sorry write the name of things which count most. जो सबसे ज़्यादा है हम उसे यहाँ पे लिखेंगे। कौन सी थिंग है बेटा जो सबसे ज़्यादा है नंबर में? बॉल। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा बेटा? बॉल। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बॉल क्या है? सबसे ज़्यादा नंबर में है। नेक्स्ट क्या कहता है? Write the name of things which count least. Least मतलब जो सबसे कम नंबर में है। तो देखिए सबसे नंबर कम में क्या है? टॉयज। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? टॉयज, ठीक है। तो बेटा ये वर्कशीट आप कंप्लीट कीजिए, कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए। और अगर आज की आपने मेरी जो कॉमन वर्कशीट है 6to8 अगर नहीं की है तो आप मेरा वीडियो देख के वो वर्कशीट भी कंप्लीट कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.